जाल यादव निर्हुवा जी मानने सदस्च का ये पहला संबोधन है संसद। धन्यवाद अद्यक जी मैं आज पहली बार सदन में बोल रहा हूँ तो अगर मुझसे कोई क्रूपी हो जाए तो आप सब लोग मुझे छमा कीजिएगा मानने द्यक जी कहा जाता है कि भाषा हमारे अस्तित्व का मूल है हम अपनी भाषा में बेहतर तरीके से सोच समझ और अभिव्यक्त कर पाते हैं मात्मा गांदी जी ने भी मात्री भाषा के प्रती किर्टग्य होने की बात कही है इसी भावना के साथ पिछले पांच दसक से करोडो भोजपूरी भाषी एक आस लगाए बैठे हैं कि भोजपूरी को संबैदानिक दरजा मिले उसे संबिधान की आठवी अनुसूची में सामिल किया जाए लेकिन भोजपूरी का इंतजार खतम नहीं हो रहा है कभी तो भाषा के वेद का पाठ पढ़ा कर तो कभी नियमों की अस्पस्रता का हवाला दे कर भोजपूरी भाषियों की मांग पूरी नहीं होने दी गई अध्यक जी भारत से अलग मौरिसस की पहल पर युनेस्को ने भोजपूरी संस्कृती के गीत गवनई को संस्कृतिक विरासत का दर्जा दिया लेकिन पहले के केंद्र की सरकारों ने कभी कोई ठोस प्रयास नहीं किया मोदी जी की सरकार ने सकारात्मक पहल करते हुए केंद्री संस्कृति मंत्राले ने भोजपूरी फिल्म समारों का आयोजन किया जिसके लिए मोदी सरकार जी का करोडो भोजपूरी भाषी हिर्दय से धन्यवाद करते हैं सभी जानते हैं कि भोजपूरी भाषा की अलडाई 1967 से जारी है 1960 में पहली बार इसके लिए बिल लाया गया कई अंदोलन भी हुए 16 देशों में बोली जाने वाली भाषा जिसकी जड़े लगबग 1000 साल पुरानी है जिसको भारत से बाहर कई देश सुविकार कर चुके है जिसको युनेश को समान दे रहा है क्या इस भाषा को अपने देश में संभेधानिक दर्जा का हक नहीं है हमें उमीद जगी थी 2012 में एक प्रस्ताव पर भासन देते हुए ग्रेह मंत्री श्रिपी चिदंबरम जी ने भोजपूरी में कहा था हम रववा सब के भावना के समझयत आने हम मानसुन सेशन में भोजपूरी को मानिता देने के लिए भिल लाएंगे लेकिन तत्कालिन सरकार ने हमारी उमीदों पर पानी फेर दिया देग जी तत्कालिन ग्रेह मंत्री ने सदन में अश्वासन देकर अपने बात से पीछे हट गये और भोजपूरी के सम्मान के लिए उन्होंने कुछ नहीं किया अब मोदी जी की सरकार है जो असंभव को संभव करने के लिए जानी जाती है मुझे पूरा विश्वास है कि अब तक जो संभव नहीं हो पाया वो मोदी जी की सरकार में जरूर संभव होगा हमारी भोजपूरी को संबैधानिक दर्जा मोधी सरकार में अवश्य मिलेगा मानिय अद्यक जी हमें पूरा भरोसा है कि सदन मेरी बातों को गंभीरता से विचार करेगा आपने मुझे इतना समय दिया और समानी सदस्य साथियों ने सुना इसके लिए मैं सभी का बहुत बहुत आभार विफ्ट करता हूँ जै भारत जै भोज़चा